नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Market Wanderer में। मैं हूं आपका होस्ट एंड दोस्त अशोक और आज मैं आप लोगों को लेके आया हूं सिकंदरपुर में क्लासिक टाइल्स एंड सैनिटरी, जो कि डील करती है टाइल्स एंड सैनिटरी प्रोडक्ट्स पे। तो बात करेंगे इस जगह के ओनर से और लेंगे सारी जानकारी डिटेल में। स्क्रीन पे आपको सारी डिटेल मिल जाएगी इस जगह के एड्रेस, फ़ोन नंबर, तो आप नोट डाउन ज़रूर कीजिएगा और इस जगह पे आके जुड़िएगा ज़रूर। और हाँ दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले बस मैं आपसे इतना कहना चाहूँगा, Market Wanderer पे आपको इंटीरियर और एक्सटीरियर से जुड़ी काफ़ी वीडियोज़ मिलने वाली हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और नोटिफिकेशन वाली जो बेल होती है उसे भी प्रेस करके ज़रूर रखिए। और इंस्टाग्राम और फेसबुक पर पे तो आपको हमें फॉलो करना ही है, और अगर आप हमसे बात करना चाहते हैं तो वहाँ पे हम हमें डीएम्स कर सकते हैं, हमसे बात कर सकते हैं। बाकी अब चलते हैं और बात करते हैं इस जगह के ओनर से और लेते हैं सारी जानकारी डिटेल में। सो लेट्स गो। तो दोस्तों मेरे साथ है मिस्टर नरेश जी, जो कि ओनर है इस जगह के। चलिए इनसे जानते हैं ये लोग कब से काम कर रहे हैं और किस किस चीज़ में बेसिकली ये लोग डील करते हैं। तो सर अपनी जगह के बारे में कुछ बताइए मुझे।
सर मेरी शॉप का नाम है क्लासिक टाइल एंड सैनिटरी और गुड़गांव में हमारा ये छोटा सा शोरूम है और हम बेसिकली टाइल्स और सैनिटरी में डील करते हैं।
जी।
टाइल्स की बात करें हम तो हमारे पास हर इंटीरियर की जो बेसिकली टाइल होती है, नेचुरल टाइल्स जो नेचुरल स्टोन की टाइल्स होती हैं वो भी अवेलेबल है। डिज़ाइनर टाइल्स अगर आप चाहें आपकी एक पिक्चर, खुद की एक पिक्चर आप टाइल्स पे बनाना चाहें किसी बच्चे की या आपकी फैमिली की, वो भी हम टाइल्स पे प्रोवाइड करा सकते हैं आपको।
जी। ओके।
इम्पोर्टेड वॉश बेसिन्स है जो बाहर से हम इंपोर्ट वगैरह करते हैं, वो सब मिल जाएगा।
आप लोग होलसेल में काम करते हैं, रिटेल में काम करते हैं, क्या करते हैं?
दोनों में डील करते हैं सर हम, होलसेल में भी करते हैं और रिटेल में भी करते हैं।
और होलसेल और रिटेल के क्या प्राइस हैं, कितना डिफरेंस है दोनों में, और क्वांटिटी क्या क्या लेनी पड़ती है अगर कोई होलसेल में लेता है और रिटेल में लेता है तो?
सर होलसेलर की एक क्वांटिटी होती है एटलीस्ट एक गाड़ी की, तो कम से कम एक गाड़ी की उसकी क्वांटिटी होनी चाहिए।
ठीक है।
रिटेलर का बॉक्स से स्टार्ट हो जाता है, एक बॉक्स से, दो बॉक्स से,
और प्राइस रेंज का कितना फ़र्क आता है फिर अगर कोई क्वांटिटी में सामान उठा रहा है और पर्टिकुलर एक बंदा कोई बॉक्स ले जा रहा है तो?
दस परसेंट का, दस परसेंट का फ़र्क आ जाता है सर।
ओके। और किस प्राइस रेंज से आपके यहाँ चीज़ें शुरू हो जाती हैं?
हमारे यहाँ सर सत्रह रुपये से टाइल शुरू है और हंड्रेड रुपीज़ तक की टाइल्स है।
अच्छा। और अगर बात करूँ वॉश बेसिन की तो इनकी प्राइस रेंज कितने से शुरू है और कितने तक जाती है?
ये सर चार हज़ार रुपये से शुरू हो जाते हैं, चार हज़ार रुपये से लेके बारह हज़ार पंद्रह हज़ार रुपये तक की रेंज है हमारे पास इम्पोर्टेड की।
ठीक है। और ओके। आ, अगर कोई आपसे जुड़ना चाहता है तो वो कैसे जुड़ सकता है, और आउट ऑफ स्टेट अगर किसी को सामान मंगाना है तो वो कैसे पहुंचेगा उस तक? कुरियर का चार्ज और जो ट्रांसपोर्ट का खर्चा होगा वो प्रोडक्ट में इंक्लूड होता है या नहीं होता है?
वो अलग से होता है सर, वो कस्टमर को बेयर करना पड़ता है, उसकी कहाँ पे डिमांड है उसके हिसाब से हम कुरियर वगैरह के हिसाब से चार्जेस जो भी होते हैं नॉमिनल वो ले लेते हैं सर उनसे।
ठीक है। और आप ऑल ओवर इंडिया काम करते हैं या सिर्फ दिल्ली एनसीआर में काम करते हैं?
आ, सर हम बेसिकली दिल्ली हो गया, पंजाब हो गया, और आपका हरियाणा हो गया। फ़िलहाल तो ये तीन स्टेट में ही काम कर रहे हैं।
अगर बात करूँ जीएसटी की तो कितना परसेंट जीएसटी देना पड़ता है इन प्रोडक्ट्स पे?
सर अट्ठारह परसेंट जी एस टी है इसके ऊपर सैनिटरी वेयर पे।
तो नरेश जी अगर बात करूँ कुछ डिस्काउंट वगैरह की तो कुछ अभी फ़िलहाल कुछ ऑफर वगैरह दे रहे हैं टाइल्स पे या नहीं?
अशोक जी फ़िलहाल तो ऑफ़र वगैरह चलती रहती हैं, कुछ ना कुछ ऑफर्स हम निकालते रहते हैं कस्टमर्स के लिए।
जी।
कुछ कोविड की वजह से थोड़ी सी मार्केट भी डाउन है, तो मगर ये है कि कस्टमर्स के लिए ऑफ़र चलती रहती है।
ओके। हाँ।
बाकी ये आपके चैनल के जो सब्सक्राइबर्स हैं, अगर कोई आता है हमारे पास तो मैं उसको फ्लैट पच्चीस हज़ार रुपये की कम से कम बिलिंग पे flat twenty five twenty percent discount दे दूँगा।
जी। अरे वाह, ये तो बहुत अच्छी बात है। अगर बात करूँ पेमेंट मोड की तो आप कौन कौन से पेमेंट मोड से पैसे लेते हैं? और अगर कोई मान लीजिए होलसेल में आपसे सामान मंगवा रहा है तो उसको कितना परसेंट पहले पेमेंट करनी पड़ेगी और सामान जब उसके पास पहुंच जाएगा तो उसके बाद कितनी पेमेंट रहेगी?
सर ऐसा है कि जो बाहर के कस्टमर्स हैं, जो बाहर माल मंगाते हैं, वो तो हम हंड्रेड परसेंट पेमेंट एडवांस लेते हैं।
जी। ओके।
डिस्पैच से पहले ही हमारे पास हंड्रेड परसेंट पेमेंट एडवांस आ जाती है।
ठीक है।
और बाकी जो कस्टमर्स हैं उसके लिए पेमेंट के लिए बहुत इजी मोड है, गूगल पे है, भीम पे है, एयरटेल मनी है, फ़ोन पे है, बैंक में आप आर टी जी एस कर सकते हैं हम लोगों को।
अच्छा। ओके। सो देख सकते हैं नरेश जी ने बता दिया अपनी जगह के बारे में, वो कैसे कैसे डील करते हैं। ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट दे रहे हैं इस वीडियो को देखकर। अगर आप यहाँ आएंगे तो ये ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट देंगे, पर बिलिंग होनी चाहिए पच्चीस हज़ार तक की, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। अब बारी है सैंपल देखने की। प्राइस रेंज के अकॉर्डिंग देखते हैं चीज़ें कौन कौन सी हैं और क्या क्या मटेरियल है। चले सर।
अशोक जी अब मैं आपको कुछ रेंज के बारे में बताता हूँ। जैसे ये जो टाइल है हमारी सबसे कम रेंज की है, जो आप कमर्शियल एरिया में लगा सकते हैं और बाथरूम्स वगैरह में लग जाती है।
ओके। ठीक है।
लोग ज़्यादातर इसको छत पे लगाना ज़्यादा पसंद करते हैं कि छत पे थोड़ा साफ़ रहे, आजकल पेड़ पौधे लगाते हैं।
जी जी। जी।
तो ये एक टाइल जो है ये सत्रह रुपये स्क्वायर फीट से स्टार्ट हो जाती है हमारे पास।
इसमें अलग अलग कलर मिल जाते हैं?
हाँ, इसमें पाँच छः कलर आते हैं जो सत्रह रुपये के अंदर सारे अवेलेबल हैं।
टेक्सचर भी अलग आता है या प्लेन टेक्सचर्स में है?
नहीं, प्लेन टेक्सचर ही आता है इनका।
ठीक है। इसके बाद और क्या रेंज आती है?
इसके बाद एक रेंज आती है ये बिल्डर फ्लोर की, जो कि कमर्शियल वगैरह में बिल्डर्स वगैरह यूज़ करते हैं उसके लिए।
जी जी जी।
ये रेंज जो है हमारी सिर्फ पच्चीस रुपये स्क्वायर फीट की है, दो बाई दो का साइज़ है ये, सिर्फ पच्चीस रुपये स्क्वायर फीट के अंदर।
ओके। कलर वगैरह तो और भी होंगे।
कलर इसमें तीन चार कलर आते हैं सर।
ठीक है। इसके बाद ये जो बड़े स्लैब्स हैं ये कहाँ यूज़ होते हैं और क्या प्राइस रेंज है?
ये भी सर मतलब घर में लोग इंटीरियर में, घर में अपना ड्राइंग रूम्स में या कोई बड़े मॉल वगैरह बन रहा हो या बड़े एरिया में यूज़ करना चाहें तो उसके लिए दो बाई चार की टाइल है। ये हमारी रेंज जो है पचास रुपये स्क्वायर फीट से स्टार्ट हो जाती है।
बहुत बढ़िया। टेक्सचर तो अलग अलग होंगे होंगे।
इसमें बहुत सारे कलर हैं, करीबन आप समझिए सौ कलर हैं।
ठीक है। इसके बाद ये ऊपर ये जो छोटी छोटी टेक्सचर वाली हैं इनका क्या है?
ये विक्ट्रीफाइड टाइल्स है जो पार्किंग एरिया में यूज़ करते हैं हम लोग, ये वो विक्ट्रीफाइड टाइल्स हैं।
ठीक है।
ये भी आपकी पैंतीस रुपये स्क्वायर फीट से स्टार्ट हो जाती है।
और ये वाली?
ये जो है सर हैंडमेड टाइल है, जो आप मतलब किसी भी एरिया को पर्टिकुलर हाईलाइट करना चाहो, जैसे एंट्रेंस है घर की उसको हाईलाइट करना चाहते हैं तो ये हैंडमेड टाइल्स है।
जी। जी जी जी।
ये बेसिकली स्टार्ट हो जाती है एक सौ पचास रुपये स्क्वायर फीट से।
क्योंकि हैंडमेड है।
हैंडमेड है इसलिए।
ठीक है, इसके बाद इसका क्या प्राइस रेंज है?
ये हाई ग्लॉस के अंदर एक रेंज आती है हमारी, जो सुपर हाई ग्लॉस है, ये रेंज जो है हमारी सिक्सटी रुपीज़ के बीच में है।
जी। जी। ओके। और इसमें कलर अलग अलग?
इसमें काफ़ी कलर्स हैं सर।
ठीक है, इसके बाद ऊपर जो ये टाइल है क्या प्राइस रेंज है?
ये sixteen by sixteen parking tiles कहते हैं। ये भी हम छत पे यूज़ कर सकते हैं, अगर गार्डन वगैरह हमें बनाना हो तो हैवी, जहाँ पे हैवी वर्क हो, जैसे पार्किंग में हमारी गाड़ियाँ वगैरह खड़ी होती हैं तो उसके लिए ये यूज़ करी जाती है।
ठीक है। राइट राइट राइट। ठीक है।
ये भी हमारी जो है एक चालीस रुपये की रेंज है।
ओके, इस इसके बारे में जानना चाहूँगा।
बारह एम एम की टाइल्स है ये। ये फुल कलर बॉडी टाइल्स आती हैं, जिसको लॉन्ग लास्टिंग चाहिए हो, जिस कस्टमर को लॉन्ग लास्टिंग चाहिए।
ठीक है।
इसकी लाइफ जो है हंड्रेड ईयर्स की है सर।
वाह, हंड्रेड ईयर्स।
ऊपर से नीचे तक सेम कलर है ये।
ओके।
रेड कलर की टाइल होगी तो पीछे तक रेड है और ब्लैक कलर की होगी, जैसे आप ये देख रहे हैं ये नीचे, ये जो कलर है वो बॉडी का उसी कलर की टाइल आखिरी तक वही है।
ओके।
ये जो रेंज है हमारी सर सत्तर रुपये की रेंज है अशोक जी।
ठीक है।
इसके बाद ये दो बाई चार के अंदर ये सेम हाई ग्लॉस आता है, ये कलर ऑप्शन है, ये वाइट है, ये ब्लैक है, सेम हाई ग्लॉस है।
ठीक। इसकी पैकिंग जो होती है भैया, क्योंकि ट्रांसपोर्ट करना मुश्किल है, टूटती होंगी टाइल्स बहुत सारी, तो ठीक है।
नहीं सर, इसकी पैकिंग बहुत अच्छी आती है। बॉक्स को अच्छे से स्ट्राइप करा होता है, अंदर एक कागज़ लगा होता है ताकि आपस में टाइल कभी टकराए ना, जिससे स्क्रैच ना पड़े।
ठीक है।
पैकिंग बहुत अच्छी आती है इसकी और ये सोलह स्क्वायर फीट की पैकिंग में आती है।
तो इसका कोई अलग से चार्ज लेते हैं आप लोग?
नहीं नहीं, कोई चार्ज नहीं है सर, पैकिंग सब कुछ कंपनी हम करके देते हैं सर।
ठीक है। मान लीजिए मैंने कोई सामान मंगाया, लॉट में ही मंगाया, होलसेल में मंगाया, और वो ट्रांसपोर्ट में थोड़ा सा डैमेज हो गया, तो उसका क्या करेंगे? वो वापस लेंगे सामान या फिर वो कस्टमर को ही बेयर करना पड़ेगा सब?
सर वो सामान क्या होता है, जैसे हमने यहाँ से डिलीवर करा, वो ट्रांसपोर्ट की जिम्मेवारी होती है कि वो सामान हमारा टूटना नहीं चाहिए, वो ट्रांसपोर्टर की जिम्मेवारी होती है।
ठीक है। ठीक है।
बाकी यह है कि सर अगर सौ टाइल में से अगर एक टाइल टूट गई तो उसमें तो कस्टमर भी कुछ नहीं बोलता।
ठीक है।
बाकी ये ट्रांसपोर्टर की जिम्मेवारी है कि वो टाइल्स को कितना सेफली ले जा रहा है।
चलिए ठीक है। इसके बाद ये बगल में एक और वाइट में टाइल है, इसके बारे में भी जानना चाहूँगा, फिर ऊपर चलेंगे।
हाँ जी, ये ये टाइल है जीवीटी, जो मार्बल्स के प्रिंट्स होते हैं ना सर, ये बेसिकली वो है।
जी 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 जी। ओके।
हर तरह का मार्बल, जो भी इम्पोर्टेड मार्बल्स आते हैं, जो भी हायर रेंज के मार्बल आते हैं, वो मार्बल की एक कॉपी होती है और जिनको जीवीटी टाइल्स में कन्वर्ट करा जाता है।
राइट। ठीक है।
ये रेंज जो है हमारी मात्र थर्टी फाइव रुपीज़ से स्टार्ट है सर।
अच्छा, ओके, बहुत बढ़िया।
यही, ये एक रेंज है हमारी जो नॉर्मल ग्लॉस के अंदर है, दो बाई चार के अंदर, जो हर बंदा एक आसानी से ख़रीद सकता है।
ठीक है।
ये सिर्फ फोर्टी फाइव रुपीज़ की रेंज में है।
ओके। ठीक है, ऊपर ये वाली जो रेंज,
ऊपर की जो टाइल है सर, ये सेम वही डिज़ाइन है उसके अंदर, बारह एम एम के अंदर ही टाइल है, विक्ट्री फाइट सिक्सटीन बाई सिक्सटीन का साइज़ है ये, और ये बस एक कलर ऑप्शन के लिए लगा हुआ सर।
ठीक है। ठीक है।
उसके बाद नॉर्मली जो सबसे ज़्यादा यूज़ करते हैं घर के अंदर, जो बिल्डर्स को या हर किसी को पसंद आती है टाइल, ज़रूरत होती है, ये एक बारह अट्ठारह का साइज़ सर, ये वाली टाइल।
ओके। वुडन टेक्सचर्स जो हैं।
वुडन टेक्सचर है इसके अंदर, काफ़ी सारी ऑप्शन है, बहुत सारी ऑप्शन है इसके अंदर। और ये नाइन स्क्वायर की फीट की पैकिंग आती है और सिर्फ दो सौ बीस रुपये का डब्बा है।
हाँ।
दो सौ बीस रुपये का डब्बा है।
हाँ जी सर,
ओके। और इसमें ये तीन डिज़ाइन तो अलग दिख ही रहे हैं, इसके अलावा और भी
ये पूरा कॉन्सेप्ट है, ये एक कॉन्सेप्ट है जैसे लाइट डार्क और ये कस्टमर अगर चाहे तो लाइट लगा सकता है, डार्क के ऑप्शन चाहे डार्क करता है। ये एक मोटिव है, डिज़ाइन है। चार फुट के बाद आप किसी एरिया को हाईलाइट करना चाहो तो ये एक वॉलपेपर का कॉन्सेप्ट।
कलर मिल जाते हैं इसमें।
बहुत सारे कलर है सर, बहुत सारी ऑप्शन है।
और रेंज क्या शुरू होती है?
रेंज दो सौ बीस रुपये का बॉक्स है सर, नाइन स्क्वायर फीट का।
और कितने? वाह, बहुत बढ़िया। ठीक है, इसके बाद इसके बारे में
इसके बाद ये वुडन टेक्सचर आते हैं सर। वुडन में जैसे आपको घर में वुडन का फ्लोरिंग करानी हो, बेडरूम्स में काफ़ी लोग यूज़ करते हैं इसको।
जी जी जी।
और ये भी एक पैंतीस रुपये की रेंज है सर, पैंतीस रुपये के अंदर वुडन टेक्सचर। इसमें भी बहुत सारे कलर्स हैं, बहुत सारी ऑप्शन है।
इसको इंटीरियर एक्सटीरियर कहीं पे भी लगा सकते हैं?
ये इंटीरियर की बेस आइटम है सर।
ओके, चलिए ठीक है, इसके बारे में जाना।
इसके बाद एक हायर रेंज आती है सर। आपने अगर देखा हो कि जो नेचुरल मार्बल आता है बोटोचिनो, उसके अंदर इम्पोर्टेड मार्बल में ना फिलिंग होती है sir, Filling कराई जाती है।
जी। right right right.
ये बेसिकली एक टाइल है जो बिल्कुल हूबहू वैसे है। ये अगर हम लाइट मारेंगे इसके ऊपर तो ये बिल्कुल वैसे ही फिलिंग की आपको एहसास देगा जैसे एक ओरिजिनल मार्बल लगाया हुआ आपने।
ओके।
ये एटी रुपीज़ का हमारा एक सबसे हायर प्रोडक्ट है।
इसमें अलग अलग डिज़ाइन और कलर हैं?
काफ़ी सारी ऑप्शन है सर इसमें, काफ़ी सारी ऑप्शन है।
ओके, चलिए ठीक है, इसके बाद
इसके बाद ये सर नेचुरल स्टोन हैं हमारे पास जो एलिवेशन के लिए काफ़ी काम आते हैं।
राइट,
इसमें भी काफ़ी ऑप्शंस हैं हमारी इंटीरियर बेस में। इसको कहीं भी किसी भी चीज़ को हाईलाइट करना हो, नेचुरल स्टोन है, हंड्रेड परसेंट हैंडमेड आइटम है सर सारी।
क्या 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 प्राइस आता है इसका?
सर ये शुरू हो जाता है सिर्फ अस्सी रुपये स्क्वायर फीट से।
वाह, और कहाँ कहाँ हम इसको यूज़ कर सकते हैं?
एलिवेशन पे ज़्यादा यूज़ करते हैं लोग इसे, एलिवेशन के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा प्रोडक्ट है।
ठीक है,
बाकी ये है कि कोई एंट्रेंस है, जैसे हमने कोई घर घर बनाया है, उसमें हमने वो बनाया है, झरना झरना बनाया है या गार्डन बनाया है, तो उसके बैक वॉल पे ये बहुत अच्छा लगता है सर।
गार्डन टाइप। जी जी ठीक है, इसके बाद इसकी क्या रेंज है?
ये भी रेंज जो है हमारी सर सिक्सटी रुपीज़ के बीच में है, नेचुरल स्टोन है, एलिवेशन का प्रोडक्ट है ये सर।
कंप्लीट। इसमें कलर वगैरह है?
कलर की बहुत सारी ऑप्शन है सर, बहुत सारे कलर्स हैं।
ऊपर ये जो दो वाइट टाइल्स हैं ये क्या है?
ये एक हमारा कमर्शियल जो आ, हमारी किचन्स वगैरह में लगता है सीलन को रोकने के लिए, वार्डरोब्स के पीछे की टाइल्स वो हैं ये।
जी जी। ओके,
और मात्र सर ये बारह रुपये स्क्वायर फीट में शुरू हो जाती हैं,
सिर्फ बारह रुपए से शुरू है।
सिर्फ बारह रुपये से शुरू है।
और इसको आ, कहीं पे भी लगा सकते हैं वैसे?
कहीं भी लगा सकते हैं सर, जहाँ पे भी आपको चाहिए हो कि सीलन हमारे घर में आ रही है और हम टाइल लगा सकें।
हाँ।
एक बहुत चीप, मतलब बहुत ही सस्ता प्रोडक्ट है ये, जो हर कोई हर किसी की रेंज में है।
ओके, पर ये
आप बोर हो जाओगे सर, टाइलें नहीं हटा सकते आप, ख़राब नहीं होंगे आपकी टाइल।
ठीक है, इसके बाद इसके बारे में कुछ बताइए।
ये भी सर एक बारह अठारह का साइज़ है, इसमें भी मैंने एक कलर ऑप्शन के लिए दिखाया आपको कि इसमें बहुत सारे यूनिक डिज़ाइंस आते हैं। दो सौ बीस रुपये बॉक्स की रेंज में है ये, नाइन स्क्वायर फीट की।
वाह, बहुत बढ़िया। इसके अलावा यहाँ पे काफ़ी सैनिटरी आइटम्स है।
ये सीट्स हैं सर हमारे पास जो सिंगल पीस आती हैं।
ओके, क्या प्राइस रेंज से शुरू है?
हाँ ये सर सिर्फ और सिर्फ साढ़े चार हज़ार रुपये से स्टार्ट है हमारे पास, जो कि अगर आप बाहर अगर सर्च करते हैं तो ये आठ हज़ार, दस हज़ार रुपये की रेंज में है।
ओके, ये सारा ठीक है, और ये जो वॉल पे लगे हैं?
ये सारे सर काउंटर टॉप कहते हैं इसे वॉश बेसिन।
ओके।
जैसे हमने कोई स्लैब बनाई है, उसके ऊपर काउंटर टॉप लगाना है।
जी जी।
ये रेंज जो है सिर्फ सर पंद्रह सौ रुपये से स्टार्ट हो जाती है।
ये पंद्रह सौ रुपये से स्टार्ट है।
हाँ जी, पंद्रह सौ रुपये से।
ठीक है, इसके बाद ऊपर जो है
ये भी सर पंद्रह सौ रुपये की रेंज में ही है।
एंड इसके बाद ये।
ये सर सिर्फ हज़ार रुपये की रेंज में है।
ओके, इसके बाद आई थिंक ये थोड़े डिज़ाइनर आ रहे हैं।
ये डिज़ाइनर है सर, मार्बल के प्रिंट्स हैं, ये इम्पोर्टेड आइटम है सारी।
क्या प्राइस रेंज शुरू है इसका?
सर ये स्टार्ट हो जाता है अपने पास चार हज़ार रुपये से।
मैं जानना चाहूँगा प्राइस थोड़े अगर आप बता पाएँ।
जैसे ये लगा हुआ है सर सामने, ये सिर्फ अपना पचपन सौ रुपये की रेंज में है।
जी। ओके। होलसेल रिटेल?
तो दो ऑप्शन है सर, ये रिटेल के लिए है।
ओके, और इसका?
ये भी सर पचपन सौ रुपये की रेंज में है।
ठीक है, और इसके बाद आगे जो ये
ये फोर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज़ की रेंज में है दोनों।
ओके, वाह।
हाँ जी।
और कलर वगैरह वैरायटी अलग अलग?
कलर सर बहुत सारे हैं, बहुत सारे हैं। मतलब आप जैसा भी चाहें कि आपको प्रिंट चाहिए, जैसे आपके घर में कोई मार्बल लगा हुआ है, सेम मार्बल का प्रिंट चाहिए, वो भी मिल जाएगा आपको इसमें।
जी। वाह। और आपने जितनी भी मुझे टाइल्स दिखाई उसके आपने जो मुझे प्राइस रेंज बताई है अभी, वो Wholesale Price रेंज थी या रिटेल?
सर वो सारे हमारे Wholesale Price हैं।
और रिटेल में कितना फ़र्क है फिर?
रिटेल में सर ज़्यादा नहीं, टेन परसेंट का फ़र्क है।
तो दोस्तों आशा करता हूँ आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आज का वीडियो आपको थोड़ा सा भी पसंद आया तो आपको पता है आपको क्या करना है। इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, जितना हो सकता है उतना शेयर ज़रूर कीजिए और कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा ये वीडियो आपको कैसा लगा। बाकी जो जो यहाँ पे आना चाहता है, इस जगह से जुड़ना चाहता है, एड्रेस, फ़ोन नंबर, सारी डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, तो प्लीज़ आप उसे चेकआउट ज़रूर कीजिएगा। इंटीरियर और एक्सटीरियर से जुड़ी सारी जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करके रखिए। आपको आने वाले टाइम पे बहुत अच्छी अच्छी वीडियोस इस चैनल पे देखने को मिलने वाली है, तो अभी से सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को और आने वाले टाइम पे आपको बहुत अच्छी वीडियोस आपके घर को सजाने के लिए ज़रूर मिलेगी इस चैनल पे। इंस्टाग्राम पर और फेसबुक पर फॉलो ज़रूर कीजिए। और बस आज के लिए इतना ही, मिलूंगा अगली बार एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए मैं आपसे लेना चाहूँगा अलविदा। नमस्कार।